नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sports club official India का यूट्यूब चैनल। आपका स्वागत करते हैं एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Nagesh trophy 2023-2024 के टूर्नामेंट के बारे में। थोड़ा डिटेल में बात करेंगे, टूर्नामेंट कैसा रहा, क्या क्वालिटी हमें देखने मिली, क्वांटिटी ज्यादा थी, क्वालिटी ज्यादा थी, क्या क्या रहा, क्या क्या नहीं रहा। कुछ यादगार मैचेस डिस्कस करेंगे जो कि इस पूरे पूरे टूर्नामेंट के रहे, और अंत में बात करेंगे finals के और finals में प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी की कि किस प्लेयर को बी वन, बी टू और बी थ्री पे बेस्ट प्लेयर्स इस मैन ऑफ द सीरीज मिली है। तो उससे पहले, उस डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले एज ऑलवेज हमारे साथ है स्टेलोन भाई और संदीप भाई। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
You thank you so much Anmol.
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर।
तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा सबसे पहले तो Nagesh trophy से लेके आप लोग का सवाल है, तीन महीना टूर्नामेंट क्या आपको लगता है कि अननेसेसरीली ड्रैग किया है संदीप भाई?
अ, देखिए अनमोल भाई, मुझे भी ऐसा लगता है कि टूर्नामेंट तो पहले ही समाप्त हो गया था लगभग ये, लेकिन एक महीना डिले कर दिया इसको। जैसे सुपर एट के मुकाबले थे वो काफी बाद में हुए, तो सेमीफाइनल
एलिमिनेटर्स भी बहुत लेट हुए संदीप भाई, बीच में वुमेन्स का नेशनल टूर्नामेंट कंडक्ट करने के लिए एलिमिनेटर्स भी लेट हुए।
जी जी जी। वो वो खत्म भी हो गया, वो खत्म हो गया था, वो खत्म होने के बाद भी काफी डिले कर दिया,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही कहा।
तो काफी लंबा चला गया, मतलब इतना लंबा जाना तो नहीं चाहिए था वैसे। शायद वो ऑर्गेनाइजर का चक्कर होगा बीच में कुछ।
हाँ।
आ,
ऑर्गेनाइजर का चक्कर नहीं था सर, वो ऐसे अंदर की चीजें मुझे लगता है ऑफ द रिकॉर्ड्स बोलेंगे हम, ऑन द रिकॉर्ड्स तो नहीं बोल सकते ऐसी चीजें। चलिए छोड़ देते हैं वो, अगर हम उस उस टॉपिक पे बात करते तो बहुत। स्टेलन भाई, क्या आप भी यही सहमत है कि तीन महीना अननेसेसरीली ड्रैग कर दिया पूरा टूर्नामेंट?
बिल्कुल यार, ये टूर्नामेंट जो खत्म हो सकता था जल्दी, उसको आपने एक तो अलग अलग शहरों में कराया, चलो वो कराने की अलग अलग शहरों में कराया वो तो अच्छा है, लेकिन साइमल्टेनियसली आप साथ में करा सकते थे। फॉर एग्जांपल ग्रुप ए अगर जम्मू में चल रहा है तो ग्रुप बी,
नहीं, एक्चुअली प्रॉब्लम उसमें भी नहीं था ना स्टेलन भाई। आपका लीग स्टेजेस था ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को खत्म हो गए, नहीं ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर को खत्म हो गए थे। उसके बाद से लेके नेक्स्ट,
तो ये फरवरी में, फरवरी के स्टार्ट तक जाने का मतलब बनता ही नहीं था।
हाँ वो आपके लीग स्टेजेस पहले ही खत्म हो गए थे, प्लेऑफ्स में आपने ऑलमोस्ट एक महीना ले लिया प्लेऑफ्स कराने में।
देखिए देखिए अनमोल भाई, वो पंद्रह सोलह को प्री क्वार्टर फाइनल हुए हैं आपके, उसके बाद फिर आपने पंद्रह पंद्रह दिनों का ब्रेक ले लिया, तो वो थोड़ा सा लगा कि ज्यादा लंबा चला गया।
हाँ, पंद्रह को लखनऊ में, सोलह को यहाँ हैदराबाद। हाँ
ये जो प्री क्वार्टर फाइनल हुए हैं ना, ये भी साथ में रख सकते थे सुपर एट के, ये साथ में
नहीं कुछ मतलब पहली बात यार,
सही बात,
रख सकते थे ये।
मैं वही बोल रहा हूँ ना, अगर सुपर एट के आप मैचेस साथ में रखवा सकते थे, मतलब इतना आपको करने की जरूरत तो पड़ती है नहीं यार। मतलब ये क्या चल रहा है blind cricket में, <laughs> समझना थोड़ा सा मुश्किल है इंडिया में।
कुछ नहीं चल रहा है बस ऐसा है कि कुछ लोगों को फेवरेटिज्म देने के चक्कर में लोग पूरे के पूरे टूर्नामेंट की क्रेडिबिलिटी घटा रहे हैं, बस यही बात।
क्वालिटी भी क्रिकेट की गिरी हुई है नीचे थोड़ी सी।
पर यहाँ पे मैं भाई अ, संदीप भाई, आपको क्या लगता है कर्नाटका का जीतना blind cricket के फ्यूचर के लिए कितना इंपॉर्टेंट था इस साल, इस बार?
blind cricket के अ, अगर आप सारे इंडिया की बात कर रहे हो तो मुझे लगता है वो तो खैर नहीं है इतना, लेकिन हाँ कर्नाटका की बात कर रहे हो तो कर्नाटका का फायदा हो जाएगा, एक दो खिलाड़ी और निकल जाएँगे इंटरनेशनल, जैसे अभी उनके तो खेल ही रहे हैं ऑलरेडी कर्नाटका और आंध्रा के, तो साथ में उड़ीसा को लगा ले बस आप, तो एक दो और निकल जाएँगे, बस यही होगा। अ, इंडिया को तो फायदा कुछ नहीं है।
नहीं, पर एक चीज ना संदीप भाई, एक चीज मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा, शायद मैं थोड़ा आपके आपके बात से थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ। एक चीज ना हमने पिछले चार पाँच साल से ना एक एक पैटर्न रखा था, कभी भी आंध्रा will win, मतलब अगर कोई टीम आंध्रा के सामने खड़ी होने की कोशिश भी करती थी तो वो भी कर्नाटका थी, लेकिन कर्नाटका को भी ऑलमोस्ट 95 परसेंट आंध्रा हरा दिया। उड़ीसा को भी को, कोई भी चैलेंजेस नहीं थे, वो सिर्फ़ एक और सीज़न 2018 का छोड़ दे तो वो भी आंध्रा को हर टाइम हार हारे हैं उड़ीसा आंध्रा से। आप चाहे नॉकआउट्स में देख ले, आप चाहे ग्रुप स्टेजेस में कभी भी उनका सामना रहा तो वो हारे हैं। तो एक चीज़ जो था ना कि डोमिनेशन, जैसे ऑस्ट्रेलिया का डोमिनेशन का एरा था ना, वो एक ऑस्ट्रेलिया का डोमिनेशन का एरा था ना, बस मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूँ कि वैसा ही डैमेज, क्योंकि आंध्रा डिपेंड करता है अपने टॉप ऑर्डर पे ही, उसके बाद लोअर ऑर्डर में कोई नहीं है। अगर आप देखें दुर्गा, वेंकटेश्वर राव और अजय रेड्डी, अजय रेड्डी एज ऑलवेज आप सभी को पता है बी वन हो चुके हैं अभी, बी वन अजय रेड्डी बन चुके हैं। तो इन तीनों के अलावा अगर हम देखें तो कोई भी नहीं है भाई। अब लोअर ऑर्डर देखें, अब ए वो एक ए रवि है जो जिनको वो नर्चर करने का कोशिश कर रहे हैं, उतना नहीं है, मतलब उनका गेम में क्या है, वो रन अप बॉल खेल देंगे, आपको सपोर्ट करके दे देंगे, उतना ज्यादा बड़ा उनका रोल नहीं रहता। उसके अलावा कोई है ही नहीं आंध्रा में बैटिंग के लिहाज से देखें।
अनमोल देखो, कर्नाटका ने जो जीता है ना इस बार, आंध्रा को हराया है, वो एक दहशत जो कहते हैं ना, वो एक ईरा कहते हैं, उसका अंत करा है इस बार। और सिर्फ़ कर्नाटका
जी, और मैं यही बोलना चाहता था।
सिर्फ़ कर्नाटका ही नहीं, बाकी की टीमों को भी सीख लेनी चाहिए यार। ये Nagesh trophy हो रही है, सिर्फ़ आंध्रा और उड़ीसा और कर्नाटका के लिए नहीं हो रही है, आपके लिए भी हो रही है, आप भी तो आगे बढ़ो। क्वालिटी क्या दिखी आप मुझे बताएँ।
पर प्रॉब्लम ये है ना स्टेलन भाई, वहीं पे प्रॉब्लम ये है कि
इस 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 Nagesh ट्रॉफी में वो राजस्थान ने शायद हरियाणा को हराया था जहाँ तक मुझे याद है। उसके अलावा आपको
जी जी।
जी जी जी, हरियाणा ने हरियाणा ने उल्ट फेर किया, हरियाणा ही हारा था राजस्थान से, वो उल्ट फेर था अ, क्योंकि हरियाणा भी सेमीफाइनल तक आ रहा था।
क्या उलटफेर देखने मिला? तो क्या उसके अलावा आपको क्या क्वालिटी दिखी मुझे बताओ। गोवा ने अपने अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार ली यार। गोवा जैसी टीम कहाँ कहाँ जाके हार रही है। फिर बाद में
अरे वो छोड़िए संदीप भाई, गोवा, अब स्टेलन भाई गोवा को छोड़ो, आप बड़ी बड़ी टीमों को देख लो ना, हरियाणा क्या कर रहा है, उनका तो स्टैंडर्ड नीचे गिरा है। गुजरात का स्टैंडर्ड देखे, क्वार्टर फाइनल्स तक, सुपर एट तक आने से पहले गुजरात तो, मेरे को पता है गुजरात के ब्लाइंड से ऐसे कमेंट्स हमारे ही चैनल पे कमेंट्स मिले थे भाई, आज तो इस बार तो गुजरात ट्रॉफी उठा रहा है भाई लो, और जिस तरह का वो परफॉर्मेंस भी कर रहे थे ना, वो ही था।
गुजरात का स्टैंडर्ड नीचे गिरा है।
पर जब आए वो बड़ी टीमों के अगेंस्ट तो पूरा का पूरा प्रेशर ले लिया खुद के ऊपर।
जब ज़रूरत पड़ती तभी कोई नहीं करता ना, यही तो दिक्कत इंडिया की रियल क्रिकेट टीम के साथ क्या हो रहा है, यही तो दिक्कत इंडियंस के साथ है। तो वही दिक्कत गुजरात और जो बाकी टीम है उनके साथ ही है। जब आपके सामने उड़ीसा, आंध्रा, कर्नाटका आ जाते हैं तो क्यों आप डर, डरते हो? और ये मैं मानता हूँ कि क्वालिटी बहुत खराब हुई है इस साल क्रिकेट की, Nagesh trophy की। एक तो लीग स्टेज के बाद
एटलीस्ट मेरे हिसाब से संदीप भाई आप भी एग्री करोगे पिछले बार से थोड़ा बेहतर ही है।
हाँ बेहतर इसलिए है क्योंकि एक दो उल्ट फेर देखने को मिली है इस मैच इस
उलटफेर देखने
यार एक दो
टूर्नामेंट में तो
मिला।
उलट फेर हुए मैं मानता हूँ,
I
उस लिहाज से।
देखो एक दो
think वो जो एक मेमोरेबल मोमेंट जो मेरे लिए रहा ना, वो जम्मू कश्मीर और तेलंगाना का मुकाबला था, दस दस ओवर का ही रहा। काफ़ी मेरे को बहुत ज़्यादा हाँ पर वो मुझे इतना बेकार लगा ना संदीप भाई, आपका एलिमिनेटर का मुकाबला है, आपका टी ट्वेंटी का टूर्नामेंट है और आप टेन ओवर्स का मैच
जी एक एक रन से ही वो हारे हैं। बिल्कुल।
टी टेन टी टेन बना दिया उसको।
खेल रहे हो। आप टेन ओवर्स का मैच खेल रहे हो संदीप भाई।
और मे, मेरे मेरे लिए मेमोरेबल जो टूर मैच था वो राजस्थान और हरियाणा वाला ही था।
लिटरली ऐसा लगा कि हाँ वो तो भाई साहब, वो तो पूरे टूर्नामेंट की हाईलाइट्स थी।
वो तो सबको याद रहेगा।
वो तो टूर्नामेंट की हाईलाइट्स थी।
वो वीडियो मैंने अनमोल की हमारे अपने ही चैनल पे देखा था अनमोल की जुबानी। वो मुझे सबसे अजीब लगा था यार, हरियाणा ने क्या कर दिया यार।
अब एक्चुअली हाँ पर एक्चुअली उस उस टूर्ना उस उस दिन आपको बता रहा हूँ, ऐसा एक्साइटमेंट था ना मतलब वो एक I don't know भाई, वो एक वीडियो दे, वो एक वो एक अपडेट देख के मतलब वो एक मैच देख के एकदम ऐसा एड्रेनलिन सा रश हो गया था भाई शरीर में। मतलब ऐसा लगा था कि भाई कुछ बड़ा हो गया है, नहीं अब अब डोमिनेशन नहीं होगा किसी, ऐसे हम पहले हरियाणा के साथ एसोसिएट करते थे जनरली ये टर्म की अब टॉप फोर में गारंटीड है उनका स्लॉट, पर अब नहीं है। और अब अच्छा लगा कि गुजरात कम्पीट कर कम्पीट कर रहा है, अब हरियाणा भी कम्पीट कर, हरियाणा को चैलेंजेस मिलने लगे हैं। पर प्रॉब्लम जो ऑलवेज नज़र आ रही है ना, अगर हम बात करें कर्नाटका में, ऐसा नहीं कि ये भी टीम में परफेक्ट है। संदीप भाई आपको भी, आपने भी ऑब्जर्व किया होगा, कर्नाटका में बी वन का प्रॉब्लम है, आंध्रा में आपके पास सीनियर प्लेयर्स और डीप मतलब बेंच स्ट्रेंथ ही नहीं है, बेंच स्ट्रेंथ के नाम पे क्या ही है। और वो किरण मुझे थोड़ा अच्छे लगे बी वन बॉलर जो उन्होंने लाए हैं, उसके अलावा ज्यादा मुझे कुछ अच्छा बेंच स्ट्रेंथ तो लगा ही नहीं है। आ, सब कुछ वहाँ पे वेंका वेंकी के ऊपर डिपेंडेंट है, दुर्गा राव के ऊपर डिपेंडेंट है, अजय रेड्डी पे डिपेंडेंट है। और प्रेजेंटेशन सेरेमनी जब हो रही थी तब जो प्रेजेंटर थे उन्होंने पूछा भी था दुर्गा राव से कि यंग जनरेशन को आप कैसे अपने टीम में लाना चाहेंगे, वो बोल रहे थे कि हमारे मैनेजमेंट इस पे विचार कर रहा है। पर वही प्रॉब्लम है आंध्रा के पास, सीनियर प्लेयर्स बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है। I think वो जो लेवल ऑफ मतलब सीनियर प्लेयर्स के अलावा वो जो लेवल ऑफ अदर मतलब प्लेयर्स है, बेंच स्ट्रेंथ है, उनको ज्यादा आने का मौका नहीं मिला है। और अगर हम वेयर कर्नाटका को देखें, क्योंकि कर्नाटका लगातार हारता रहा है ना, तो उनको एक नई नई चीजें ट्राई करनी पड़ी, इसलिए वो नए नए प्लेयर्स लाते रहे, लाते रहे, लाते रहे। तो कर्नाटका का बेंच स्ट्रेंथ,
लेकिन लेकिन अनमोल भाई अनमोल भाई काम पुरानों नहीं किया है उनके जो पुराने प्लेयर थे ना काम उन्होंने किया है सुनील रमेश प्रकाश।
हाँ वो तो सही बात है। नहीं नहीं, वो डिपेंडेंट तो पुरानों पे ही है संदीप भाई, मैं बोल रहा हूँ ना, डिपेंडेंट तो वो पुरानों पे ही है।
हाँ।
अभी भी, अभी भी आप कर्नाटका का पूरा पूरा सेटअप निकाल के देखें तो आप इमेजिन ही नहीं कर सकते बिना प्रकाश जयराम के कर्नाटका का क्या होगा। अभी तो चलिए ठीक है, सुनील ने लीड रोल ले लिया है, अभी देखिए सुनील के बिना कर्नाटका का क्या होगा, या लोकेश के बिना कर्नाटका।
बिल्कुल।
इवन दो लोकेश ज्यादा बड़ा रोल नहीं प्ले करते हैं, पर फील्डिंग लगाने से लेके मैच को होल्ड करने तक के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इनिंग्स है वो भी लोकेश करते हैं। मतलब सपोर्टिंग कैरेक्टर बहुत जरूरी है लोकेश का वहाँ पे रहना। अच्छा डीप है कर्नाटका का क्रिकेट, और वहाँ पर भी जब जैसे जैसे हमने कर्नाटका के रूट्स को यहाँ पे क्रिकेट के रूट्स को एग्जामिन करा है, क्योंकि हम पहले दूर से देखते थे कर्नाटका में क्रिकेट को, अब अभी मैं बैंगलोर में हूँ तो मुझे अच्छा सौभाग्य मिला धीरे धीरे कर्नाटका के blind cricket को ऑब्जर्व करने का। और जितना मेरा ऑब्जर्वेशन है ना, वो यहाँ पे भी बहुत कंसिडरेशन वाला फैक्ट है भाई, बहुत ज्यादा कंसिडरेशन वाला फैक्ट है। हम हम सोचते थे कि यहाँ पे तो टैलेंट को ही अपॉर्चुनिटी मिलती होगी, लेकिन यहाँ पे भी बहुत डीप लेवल वाली पॉलिटिक्स है।
ये सब कहीं है अनमोल भाई, मतलब कर्नाटका नहीं है, आंध्रा नहीं है, उड़ीसा नहीं है, सब कहीं आपको यही चीज देखने को मिलेगी जो भी अब blind cricket को स्टेट जो है खेल रहे हैं ना।
नहीं कहीं कहीं पे आप हम हम या हम बस सोचते रह जाते हैं कि टैलेंट को और अपॉर्चुनिटी को मौका मिलता होगा लेकिन ये मतलब ये थोड़ी सच्चाई कड़वी है लेकिन है तो सही सब जगह ऐसा ही।
बिल्कुल।
आ, और जी हाँ, लेकिन आ, अभी हम वो बात कर रहे थे ना, तो era of domination of Andhra Pradesh last तीन इयर्स ऑलमोस्ट। अच्छा लास्ट ईयर तो वो जॉइंट विनर्स हो गए थे, लेकिन तब भी सबको पता था कि आंध्रा ही ज्यादा चांसेस रखता था। इस साल ऐसा डिफरेंट क्या था, मेरे को क्या लगा वो मैं बाद में बताऊंगा। संदीप भाई आपको क्या लगा कि इस साल ऐसा डिफरेंस क्या था जिसके वजह से आंध्रा हारा है finals में?
आ, आंध्रा हारा फाइनल में उसकी मेन वजह जो मुझे लगती है कि आ, एक तो मतलब वो जो वेंकी का आपने कहा ना कि वेंकी के ऊपर ज्यादा डिपेंडेबल थे, दुर्गा राव और वेंकी के ऊपर, वो जो पार्टनरशिप बन रही थी ना उनकी, वेंकी और दुर्गा राव की, वो पार्टनरशिप थोड़ा और लंबा चला जाती तो ये मेरे ख्याल से अ, अजय रेड्डी आए, अजय रेड्डी ने अच्छा स्कोर भी किया, लेकिन मुझे लगता है जितना वो अ, पहले वाले मैचों में खेले ना उतना नहीं खेल पाए इस मैच में। अंत में उनको रन आउट करवाना पड़ा क्योंकि बी थ्री को लेके आना पड़ लेके आना था उनको, कम ओवर रह गए थे, रन कम थे, तो वेंकी का विकेट मुझे लगता है ज्यादा इंपॉर्टेंट था।
हम्म हम्म
वेंकी जो एक बोल्ड आउट हो गए थे अ, अ, गुडप्पा की बॉल पे, तो वो थोड़ा सा मुझे लगा कि वहां से आंध्रा हारा है।
हम्म बी वन को वो भी specially Godappa is a B one player और बी वन को बोल्ड कर दिया।
या या एक और है, या एक और है, एक और है, अ, अ, अनमोल भाई, वो जो रवि ने कैच छोड़ा था इकहत्तर या सत्तर पे सुनील रमेश का।
अरे हाँ हाँ, सत्तर पे, सत्तर पे, सत्तर पे छोड़ा था कैच। ये चीज आप यहाँ पे दुर्गा राव के बारे में भी बोल सकते हैं कि कर्नाटका को इतने रन भी नहीं खाने पड़ते अगर उन्होंने थर्टी वन पे दुर्गा राव का कैच ड्रॉप कर दिया था, कर्नाटका कैप्टन
अनमोल मुझे लगता है ना
<laughs> ये तो ये तो चलता ही रहेगा फिर।
जवड़े गौड़ा उन्होंने। हाँ वो तो सही बात है,
मुझे एक फैक्टर लगता है ना कि करना आंध्रा की बॉलिंग और फील्डिंग ने उन्हें बहुत let down किया। यार 240 रन किसी भी finals में आप चेस कर रहे हो बिल्कुल भी इजी नहीं होता यार।
बहुत let down किया ये बात।
मतलब कहने के लिए तो हम बोल देते हैं यार 240 बने हैं यार नहीं हो पाएगा इन इनसे ना हो पाएगा भाई इनसे ना हो पाएगा रहने दो हम मैच देखना बंद कर लेते हैं। लेकिन
और पहले बॉल में विकेट गिरने के बाद तो कोई <laughs> नहीं सोच रहा था कि संदीप भाई पहले ही ओवर में लोकेश का विकेट और उसके बाद तो कोई नहीं सोच रहा था कि इनसे हो पाएगा।
प्रॉब्लम ये है ना, देखो प्रॉब्लम प्रॉब्लम ये है blind cricket में।
नहीं मुझे मुझे लग रहा था अनमोल भाई कि दो सौ सैंतीस रन थे वो डिफेंड कर सकते थे।
प्रॉब्लम ही है।
मुझे ऐसा लग रहा था कि आंध्रा जीत जाएगा फिर से जब
हाँ।
नहीं, उनकी
एक तरफा गेम लग रहा था
क्योंकि
बॉलिंग और फील्डिंग ने बहुत let down किया
ना ब्रो बहुत वन साइडेड गेम लग रहा था स्पेशली जब पहले
जी जी जी।
बहुत let down
over में लोकेश का आउट होने के बाद गेम ऐसा था कि डन एंड डस्टेड हमने बोला कि अब अब कर्नाटका कुछ नहीं
बिल्कुल।
नहीं, सुनील रमेश का वो कैच छूट जाना, सुनील रमेश का वो कैच छूट जाना यार मतलब इतने खराब स्टैंडर्ड आपके फील्डिंग में कब से होने लगे यार।
कर सकता मेरे को लग रहा है बस वही।
ठीक है, तीन प्लेयर पे डिपेंडेंट हो, लेकिन कम से कम फील्डिंग में तो आप फील्डिंग में at least you turn up as being a team 11 players fielding can't be dependent on three players यार। At least on the field you should stay cool and stay alert
और एक चीज़ जो हाँ बिल्कुल सही कहा स्टेलन बेरो एक चीज़ जो मैंने नोटिस की ना संदीप भाई जो फ़ील्ड सेटअप लगाए ये मतलब specially last six seven like last आठ आठ सात आठ ओवर्स में ग्यारहवें बारहवें ओवर।
और I think मुझे लग रहा है ना अनमोल, उन्होंने हल्के में ले लिया। कर्नाटका को थोड़ा सा हल्के में ले लिया जब पहले ओवर में विकेट चले गए उसके बाद।
हाँ ये बहुत सही पॉइंट आपने नोट लिया कि रिलैक्स हो गए आंध्रा की टीम। फ़ील्ड में रिलैक्स दिख रहे थे ना संदीप भाई आपने ऑब्ज़र्व किया होगा दिख रहे थे रिलैक्स हो गए वो।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। वो जो बी वन प्लेयर ने आ, आ, जो वन डाउन पे आया था ना उसने जितना समा समा लिया ना मतलब वो कवर कर दिया काम उसने वो सारा।
कवरप्पा कवरप्पा ही थे वही तो।
उसको उन्होंने हाँ उसको भांगा नहीं।
हाँ एक्चुअली जो I think वो बॉल के साथ भी उन्होंने जिस तरह का परफॉर्मेंस दिया ना ब्रो बॉल के साथ भी जिस तरह का उन्होंने परफॉर्मेंस दिया I think best B one player उनको इसलिए नहीं मिला क्योंकि वो एक नॉक 144 की नरेश तुमड़ा की रही।
जी। वो
अनफॉर्चुनेटली उसके वजह से वो नहीं ले पाए नहीं तो best B one player Kavadappa जाते इस साल।
बेस्ट फील्डर का भी दे देना चाहिए था वो जैसे रन आउट किया था।
यार देखो बेस्ट बी वन
आ,
हाँ।
प्लेयर मिले ना मिले, कम से कम वो इसके लिए खुश होंगे कि भाई मैंने अपनी टीम को ट्रॉफी जिता दी। यही मेरे लिए बेस्ट बी वन प्लेयर का अवार्ड है।
नहीं वो अश्विन वाला रन आउट किया था उन्होंने एक सेमीफाइनल में किया था शायद उड़ीसा के सामने।
हाँ। आ, हाँ इट्स I think semifinal ही है।
सुखाराम मांझी को किया था।
सुखराम मांझी को सुखराम मांझी को और वो भी वो भी वो भी इंपॉर्टेंट सिचुएशन में ब्रो उस टाइम पे भी सुखराम मांझी बहुत ज़्यादा तेज खेल रहे थे और मतलब अगर सुखराम मांझी उस सिचुएशन में आउट नहीं होते तो प्रॉब्ली उड़ीसा बहुत ज़्यादा रन बना देता और।
जी। स्मार्टनेस स्मार्टनेस की वजह से जीता है उड़ीसा उस कर्नाटका उस मैच को तो। वो, वो जो
हाँ वो तो वो
वही मैं
स्मार्टनेस दिखाई
तो
बोल रहा हूँ ना, कर्नाटका
उन्होंने।
भाई वो मैच भी
ने
बिल्कुल।
बहुत एंड तक गया।
कर्नाटका ने अब शुरू कर दिया है मतलब आंध्रा ने जो जो सोचा ना कि भाई चलो यार पहले ओवर में विकेट मिल गया, अब थोड़ा रिलैक्स होता है, वो उन पे भारी पड़ा और बॉलिंग और फ़ील्ड सेटिंग क्या यार मतलब आप फाइनल खेल रहे हो, आपको पता है जब तक लास्ट बॉल फेंक नहीं जाती तब तक हमें रिलैक्स नहीं होना है, और आप एक क्रिकेट मैच को इतना हल्का ले रहे हो यार। अब आंध्रा ये तो सीखा होगा कि भाई सच में cricket is a game of unpredictability.
अच्छा मैं ये बोलना चाहूँगा संदीप भाई दुर्गा राव की कैप्टनसी को कितना रेट कर रहे हो आप?
आ कैप्टन से तो मुझे लगता है वो ठीक ही कर रहे थे, इतनी अच्छी या इतनी बुरी तो नहीं कर रहे थे, मुझे लगता है वो कर भी नहीं रहे थे शायद, जैसे कर्नाटका के लिए भी जबरे गोड़ा नहीं कर रहे थे कैप्टनसी, वो दिखाया जा रहा था सिर्फ वो कर रहे हैं वो।
हाँ सारे डिसीजन प्रकाश और सुनील ही डिक्टेट कर रहे थे।
जी, इधर से वो वेंकी और दुर- वो कर रहे थे अपने अजय कुमार रेड्डी हो गए, आ, उनको लगा
अजय ही कर रहे थे सारे। हाँ वही कर रहे थे सारे डिसीजन।
नहीं देखो बस आ, उनका कैसा है ना उन्हें बस नाम दे दिया नाम दे दिया कि दुर्गा राव सी उनके नाम के आगे सी लग गया बस इतना ही काफ़ी है उनके लिए। कर रहा तो कोई और था।
बिल्कुल।
नहीं पर एक्टिव दिखे है दुर्गा राव यार रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है मतलब उस सिचुएशन से आके रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ली है।
नहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी भले लिया है अनमोल लेकिन क्या है ना कभी कभी ना एक प्लेयर देखो एक इंडिया का कैप्टन वहाँ पे अगर वहाँ पे बैठा है तो इन्फ्लुएंस तो हंड्रेड परसेंट होगा ऐसा तो नहीं कि यार नहीं ही होगा।
बाकी इस बार तो वो खेल भी बी वन में रहे थे, तो ये आ, थोड़ा सा मुझे अजीब सा लगा काम।
अजय रेड्डी जी हाँ। मेरे को भी बहुत अजीब लगा। I believe मैं बता रहा हूँ सुनील ब्रो उस टाइम में आ, आ, संदीप ब्रो उस टाइम में लंच हो रहा था हम लोग का कैफेटेरिया में बैठे थे हम लोग सारे फ्रेंड्स फ्रेंड्स और I just watch the वो सुपर एट का पहला गेम प्रॉब्ली आंध्रा खेल रहा था अगेंस्ट which team Delhi और uh, अजय रेड्डी हाँ और अजय रेड्डी बैटिंग करने आ रहे and commentators was like Ajay Reddy walking in as a B one एक मिनट के लिए शॉक्ड हो गया।
हाँ, दिल्ली के सामने था, हाँ।
मैंने बोला मैंने गलत तो नहीं सुना मैंने रिवाइंड कर दिया वापस। फिर वो बोले बी वन मैं बोला ये क्या हो गया भाई ये ये कब से हो गया?
वो मेरा भी मेरा भी एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस अलग था ही था अ, अनमोल भाई। मुझे ना मैंने देखा वो स्कोर कार्ड देख रहा था तो वेंकी और अ, दुर्गा राव खेल रहे थे, दोनों बी टू थे। वो एक आउट हुआ तो बी वन को आना था।
हाँ।
अ, अजय रेड्डी जब आए ना मैं एकदम हिल गया, यार ये कहाँ से आ गया भाई, ये तो आ ही नहीं सकता, बी टू है ये।
हाँ।
और बाद में पता चला कि नहीं है बी वन में खेल रहा है भाई।
तो वही मेरे लिए तो आधा आधा मतलब आधा मिनट मेरे को लगा इस बात को ऑब्जर्व करने में कि अजय रेड्डी बी वन और उस टाइम पे खाना छोड़ दिया था मैंने ये देख के।
कुछ तो है कुछ कुछ तो हुआ है वरना यार ऐसे उनको बी वन में आना तो नहीं बनता।
नहीं नहीं ऐसा बोलते हैं वो कि वो बोल रहे थे कि सिवियर विजन लॉस हुआ है उनको ऐसा बोला जा रहा है अभी इस वजह से
कितनी
लगा नहीं अनमोल भाई मुझे,
और
सच्चाई है कितना झूठ है वो हमें किसी को नहीं पता यहाँ पे बैठ के तो हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते।
लगा नहीं अनमोल भाई मुझे, मुझे मुझे नहीं लगा अनमोल भाई, मैंने जितने भी मैच देखे हैं अ, मैं क्लियरली बोल रहा हूँ ना तो बल्लेबाजी में लगा मुझे ना फील्डिंग में लगा। अ, बाकी आपको एक और, एक बात और बताता हूँ, एक बात और बताता हूँ अनमोल भाई।
हाँ ये- आपको एक एक सेमीफाइनल का वो मौका याद है क्या? हाँ हाँ।
हाँ मैं आपको बताता हूँ, मान लीजिए अगर कोई ब्लाइंड होता है ना, मतलब लेट ब्लाइंड होता है, जैसे मैं पार्शली हूँ, अगर मैं ब्लाइंड होता हूँ तो मैं इतना एक्टिव नहीं होऊँगा कि आते सारी सौ मार जाऊँगा या आते सारी मैं ऐसे डाइव मार के बॉल को पकड़ लूँगा।
वही बात है आते ही सौ मार जाऊँगा ये बात सही बोला आपने। अच्छा ये चीज संदीप
जी।
अनमोल यहाँ से सूत्रों के हिसाब से मुझे जो खबर मिली है सूत्रों के हवाले से मैं अपने अपनी मन की नहीं बता रहा।
भाई आपने हाँ।
सूत्रों के मुताबिक मुझे जो खबर मिली है मैंने जो जानकारी निकाली है कि मतलब थोड़ा सा ना ये बी वन का थोड़ा सा ऊपर कराने के लिए उन्होंने अपने आप को बी वन में कन्वर्ट किया, वरना ऐसा कुछ है नहीं।
हाँ हाँ। हम्म।
क्योंकि जितने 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 लोग उनको जानते हैं, मैं उनसे कांटेक्ट में हूँ तो उन्होंने तो बताया नहीं यार, ऐसा कुछ लग तो नहीं रहा है बिल्कुल भी।
या एक और रीजन हो सकता है अनमोल भाई। ए, एक रीजन और हो सकता है अनमोल भाई बी वन बनने का आ, मुझे लगता है जो वो ये कि आ, जैसे अभी आपको पता है जो इप्सा वर्ल्ड ब्लाइंड गेम्स हुई थी तो पाकिस्तान ने हमें हराया था जितने भी मैचेस हुए थे।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। <laughs> वहाँ भी बी वन बॉलर्स के
तो शायद थोड़ा और मजबूत करना चाहते हो। वहाँ पे बी वन नहीं हराया था ना हमें।
ट्रायंगुलर सीरीज़ में जाना है ना अभी अभी ट्रायंगुलर सीरीज़ जाना है बांग्ला दुबई में खेलेंगे अभी बांग्लादेश पाकिस्तान इंडिया है।
जी जी। जी।
यार देखो, अब अगर हार गए ना पाकिस्तान से तो पता नहीं क्या होना है।
सर ऑनेस्टली बोल रहा हूँ।
मुझे तो डर लग रहा है कहीं
नहीं अभी मेरे को लगता है कि fairly good B one bowlers अभी कंपेयर करें तो इस बार अच्छे बी वन बॉलर्स निक, निकले। मेरे को मतलब कोविड अप्पा मेरे को अच्छे लग रहे हैं वो कर्नाटका के मैंने बात की।
बहुत बहुत बढ़िया बॉलिंग भी करी उन्होंने और अपना जो दिमाग है ना वो बड़ा अच्छा यूज किया उन्होंने जैसे वो सुखाराम माजी को आउट किया।
हाँ। वो लगा रहे और वो जो मतलब आप कंपेयर करो लास्ट टाइम से कि हम अनक्लियर थे ठीक है मतलब इस टाइम अगर अजय रेड्डी को भी इंक्लूड कर ले तीन बी वन हमारे नरेश तुमड़ा हो गए कवड़प्पा अजय रेड्डी तो फेयरली गुड बेंच स्ट्रेंथ बना देते हैं। मतलब पिछले बार से थोड़ा बी वन में तो बेहतर है।
हम्म।
I think बस पिछले बार की जो गलतियाँ हमारे पार्शली बॉलर्स ने की थी बस वो ना करे तो प्रॉब्लम हम बेहतर रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
जिन जिस जिस पार्शली बॉलर ने की थी वो सुपर एट तक पहुँचे नहीं अनमोल भाई।
<laughs> नहीं नहीं और एक पार्सली बॉलर थे ना संदीप भाई वो सेमीफाइनल्स में पहुँचे थे यार। अच्छा संदीप भाई एक चीज़ मैं ऑब्ज़र्व करा के बता रहा हूँ आपको वो उड़ीसा वाला गेम याद है आपको? अजय रेड्डी ने एक बाउंड्री डेलिबरेटली मेरे को पता नहीं डेलिबरेटली क्या था वो बॉल आया राइट से वो लेफ़्ट चले लेफ़्ट चले गए वो। I think ये क्लियरली डेलिबरेट था कि I really don't know क्या प्लान कर रहे थे और what was I think vision नहीं हुआ और क्या था।
ये नहीं मैं मैंने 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 मैचेस ना ये ये सारे मैचेस मैंने लाइव देखे थे तो कुछ विजुअल उन्होंने दिखाए ऐसा कि मैं सच में ब्लाइंड हूँ लेकिन कुछ में ऐसा लगा नहीं कि वो ब्लाइंड है मतलब देखने।
हाँ। हाँ समझ गया समझ गया हाँ। तो ये probably I think I don't know हम लोग कमेंट करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा। I mean चलिए छोड़ देते हैं आगे बात करते हैं। संदीप भाई अब जो क्रिकेट हम फ्यूचर के लिए देख रहे हैं मतलब इंडिया के लिए भी अभी ये जो Nagesh trophy है हमें तीन बेहतर बी वन बॉलर मिले। अगर आप फोर्थ बी वन बॉलर भी देखें तो उतना खराब नहीं अगर आप I think किसी को भी ले ले पिछले बार से सुब्रमण्यम को ले सकते हैं किसी को भी ले सकते हैं या आपके चार पाँच प्लेयर।
संजय को ले सकते हैं दिल्ली से संजय है संजय है दिल्ली से जिन्होंने अच्छी बल्लेबाजी करी है।
हाँ संजय यार ब्रो मैं कैसे भूल सकता हूँ यार। संजय कुमार शाह आई मीन इस खिलाड़ी ने बहुत इंप्रेस किया है बहुत इंप्रेस किया है। मतलब पूरे सुपर एट में दिल्ली जिस प्लेयर पे डिपेंडेंट थी ना तीनों मैचेस दिल्ली ने खेले नो मैटर आप हारे हैं हर गेम में फिफ्टी प्लस स्कोर है इस बंदे का हर गेम में।
जी जी।
और आप आपको लीग स्टेजेस में
जम्मू कश्मीर का मुझे एक बॉलर अच्छा लगा यार, रोहित के शर्मा, कुछ नाम था उसका यार।
हम्म।
कप्तान है वो उनके रोहित शर्मा शायद रोहित
हाँ
हाँ हाँ।
कुमार है या शर्मा है।
कैप्टन है। रोहित शर्मा ही है।
हाँ।
कहाँ जम्मू कश्मीर बोल रहे हो?
वो ठीक ठाक खेला था इस बार में मुझे वो पसंद आया था थोड़ा सा।
जे के बोल रहे हो क्या?
जी जी।
एनके का।
हाँ जे एन के जे एन के हाँ। रोहित शर्मा वो तो ठीक है।
जे एंड के का भी काफी ग्राफ ऊपर गया है इस अ, मतलब इस सीजन में।
अरे ब्रो लिटरली वो गेम एक रन का हारने वाला गेम नहीं था वहाँ। उस टाइम पे जो वो वहाँ पे उस उस टाइम पे जो वो शॉट खेला ना वो क्या नाम है वो मैं प्लेयर का नाम हमेशा भूल रहा हूँ वो बी वन जो बी थ्री प्लेयर है उनके ओपन करते हैं।
बिल्कुल। मोहम्मद आजम है विकेट कीपर बल्लेबाज।
हाँ आ, नहीं नहीं आजम नहीं ब्रो कुछ तो और ही है।
आ, आजम ही है बी थ्री में तो आजम खेलते हैं मोहम्मद आजम।
हाँ मोहम्मद आजम नहीं है कुछ तो ओपन वो जो ओपन करते हैं जो मेन प्लेयर है उनका।
आ, या साहिल है एक वो वो टू डाउन आता है। साहिल आता है एक टू डाउन आता है वो।
नहीं नहीं साहिल तो बहुत सही है यार साहिल तो। साहिल ने I think Punjab वाला गेम था ना पंजाब जे के वाला गेम वो गेम में दो विकेट जल्दी ले लिए थे हमने जम्मू एंड कश्मीर के पंजाब ने। I think fifteen के अंदर दो ले लेते और उस टाइम पे उसके बाद हाँ साहिल ने ही जम्मू कश्मीर को बचाया हुआ उस उस गेम में।
बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं तो फंस गई थी जम्मू कश्मीर वहाँ पंजाब के सामने।
उस टाइम वो आजम आउट हो गया था जो मेन इनका बैटर है।
हाँ हाँ आजम आजम। हाँ रन आउट हो गए थे आजम पहले ही ओवर में।
अरे रन आउट करवा दिया था उनको पंजाब के सामने वो
हाँ जी हाँ
हाँ।
पं, पंजाब ने पंजाब के तो साठ पे पाँच विकेट हो गए थे जब मैंने देखा।
जी।
पंजाब जीत सकता था उस गेम को लेकिन जीता नहीं वो तो।
I think एक ही प्लेयर पे डिपेंडेंट है पंजाब इस बार। मैं वो नाम भूल रहा हूँ उनका उनके दोनों तीनों गेम्स में थर्टी प्लस हाँ अर्शदीप सिंह
अर्श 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 अर्शदीप सिंह।
सिंह।
सही बात सही याद दिला सही याद दिला। तो संदीप भाई आप तो बहुत क्लोजली एसोसिएटेड है पंजाब के साथ। आपने वो जो जम्मू कश्मीर वाला गेम है शायद थोड़ा पॉजिटिव है वो इस सीजन में जो लेके जाएँगे। जब मैं वीडियो बनाया था इस ग्रुप का उस दिन भी मैं यही बोला था कि थोड़ा जो पॉजिटिव है जम्मू कश्मीर वाला गेम उससे लेके जाएँगे वो कि जम्मू कश्मीर को फंसा दिया था ऑलमोस्ट।
हाँ देखिए अ, पंजाब की जो प्रॉब्लम रहती है ना पंजाब की प्रॉब्लम में ये है कि उनके पास बी टू ज़्यादा होते हैं बी थ्री कम होते हैं। बी थ्री एक दो ही खेलते हैं तो तो पूरी टीम में। और वो बी टी बी टू या बी थ्री जो होते हैं ना वो प्रॉपर ही होते हैं मतलब ऐसा नहीं है कि जैसे मैं मैं भी बी टू में ही खेलता हूँ पंजाब के लिए।
ओके हाँ। हम्म हम्म।
तो वो अ, वहाँ पे थोड़ी सी वो हो जाती है कि विजन में प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे मुझे अब जिस साइड मतलब मान लीजिए कि अ, सूरज है सूरज के अगेंस्ट मुझे दिखेगा नहीं कुछ भी।
अच्छा। हाँ।
वो ऐसी विजिट वाले थोड़े ज्यादा होते हैं उधर हमारे। बाकी फिर भी अच्छा किया और वो मैच अच्छा था।
हम्म।
आ, कुछ ना कुछ तो मतलब लेके जाएगा वहां से पंजाब भी।
हम्म। अच्छा अभी मैं प्लेऑफ में बात करूँ तो I don't think कि मतलब वो एक मैच है जो मेरे को हम अच्छे से याद रहेगा यार वो इस बार झारखंड का परफॉर्मेंस I mean जो वो खेले है ना इस साल कंप्लीटली मैं मैं शॉक्ड हूँ यार इतना अंडर परफॉर्म किया झारखंड ने।
इस उन्होंने मतलब निराश ही किया है झारखंड ने निराश किया है इस बार भी।
निराश कर दिया यार इतना अंडर परफॉर्म किया कि अब आप देखे थर्टी नाइन पे ऑल आउट हो रहे हैं वो सिक्सटीन ओवर्स खेल के।
क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप?
जी।
सोलह ओवर में थर्टी नाइन पहले तो मुझे समझ में नहीं आ गया आप खेलने के लिए आए हो या फिर क्यों मतलब आई ही क्यों हो यार।
क्या किया?
सोलह ओवर में कम से कम यार छियानवे रन तो बनाओ कम से कम।
हाँ वो बी वन बॉलर्स आके मेडन ओवर डाल रहे हैं। ओडिशा के अगेंस्ट देखे 16 ओवर्स में 39 रन I mean मैं तो शॉक्ड हो गया कि क्या हो रहा है ये।
अरे भाई बीस ओवर में सौ रन बना लेते वो भी ठीक था यार थर्टी नाइन रन कौन बनाता है?
वैसे मेरे को पता चला कि वो भी इस बार झारखंड का मेन स्ट्रेंथ टीम नहीं था, वो कुछ बोर्ड इश्यूज़ थे, जिस वजह से उनके मेन प्लेयर्स झारखंड के लिए खेलने नहीं है फिर भी इतना अंडर परफॉर्म किया कि क्या ही बोले। एटलीस्ट अरे पर बिहार उनको हरा दिया ब्रो ये बोलना मतलब क्या बोल सकते हैं अभी
जी। ये पड़ोसियों की लड़ाई थी आपस में बस। पिछली बार बिहार को हराया था झारखंड ने, अब बिहार ने झारखंड को हरा दिया।
हाँ सही बात। सही बात है।
झारखंड उसी लिए आया था शायद बिहार से हारने के लिए भाई एक एक से बराबरी कर लो जाओ।
आ, वैसे तो I think Sandeep भाई सुपर एट में सिर्फ़ राजस्थान के अलावा कोई और सरप्राइज़ था आपके लिए जो इन आए हैं?
हाँ नहीं और नहीं था, कुछ भी नहीं था, बाकी तो सारा वही चला जैसा पैटर्न बनाया हुआ था पहले ही मन में।
शायद तेलंगाना एक बोल सकते हैं ना तेलंगाना एक बोल सकते हैं वो लकी गेम खेल के आ रहे थे वो सरप्राइज़ दे थे। उसके अलावा तो अब एक्सपेक्ट नहीं किए थे।
नहीं सुपर एट में नहीं था, सुपर एट में नहीं था ना वो भी प्री क्वार्टर फाइनल में आके मतलब उनका हुआ था। सुपर एट में तो वो मुझे लगता है सभी मैच हारे हैं।
हाँ सही बात है एलिमिनेटर ही खेल रहे थे।
हाँ सुपर एट में तो सभी मैच हारे हैं वो, इंक्लूडिंग दिल्ली से भी।
हाँ, वो गेम तो भाई देखे वो सब कुछ निखिल के ऊपर डिपेंडेंट है ब्रो निखिल बटुला के ऊपर डिपेंडेंट है। उनके अलावा मधु है जो एकमात्र प्लेयर है जो थोड़ा सपोर्ट करते हैं। उनके अलावा तो करना वहाँ पे तेलंगाना में कोई है नहीं। अच्छा नई टीम है हम बोल सकते हैं नई एसोसिएशन है। थोड़ा थोड़ा टाइम लेंगे तेलंगाना।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा मैं तो एक्साइटेड हूँ कि जो पॉलिटिक्स करके नई विदर्भ एसोसिएशन बनाई है ना वो कैसी रहेगी अगले साल?
आ, मुझे लगता है इस बार तो टीम थी नहीं शायद विदर्भा की है ना।
वो तो अगले साल ही पता चलेगा अनमोल अभी बात करके मतलब तो है नहीं उस पर मुझे लगता है।
सही बात है। छोड़ो देखते हैं। अच्छा आ, ये हो गई टॉप अभी हम सुपर एट की बात कर रहे थे। सुपर एट पे हमने नई एंट्रीज जैसे कि आपने बोला कि राजस्थान सबके लिए सरप्राइजिंग था वो राजस्थान का आना। लेकिन सबके लिए सरप्राइजिंग ये भी रहा था कि जिस तरह से मतलब यार मैं बोल रहा हूँ कि जिस तरह का स्पिरिट दिखाया है वहाँ अगेंस्ट ओडिशा वहाँ पे I really I mean वो ओडिशा आंध्रा सेमीफाइनल और वहाँ पे वो बी वन के लिए अपील की गई थी। एलबीडब्ल्यू अपील सबको पता था क्लियरली बैट लगा हुआ था। देवराज बेहरा थे वो B one player he was playing very well मतलब एक तो प्रॉब्लम ये था कि वो चार मारते हैं तो आठ रन गिर मिल रहे थे आंध्रा के अगेंस्ट और उस टाइम पे उस क्रूशियल मोमेंट पे बैट लगा था उनका ठीक है? और Anish I think regular B one regular umpire है वो blind cricket में अगर if I am not wrong Sandeep भाई। वो रेगुलर अंपायर है blind cricket में अनीश और उस टाइम पे उन्होंने उनको आउट दे दिया।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा तो वीसीए ने अंपायर भेजे थे उन्होंने अगर आउट दिया होता अगर तो वो तो मैं समझ सकता था कि वो blind cricket के रूल्स को उतना नहीं जानते और या फिर पर बैट पे क्लियरली लगा था वो बॉल भाई। क्लियरली बैट पे लगा है। वो कमेंटेटर दस बार कैमरा से रिवाइंड करके दिखा रहे हैं हमको बैट पे लगा है बॉल।
मैं ऐसा बोल के कि हमारे अंदर मैचेस में रिव्यू लगाओ यार, क्या कर रहे हैं कि इतना पैसा आ रहा है ना यार, फंड है हमारे पास, नहीं है क्या इतना फंड कि हम रिव्यू भी थर्ड अंपायर नहीं डाल सकते?
रिव्यू रिव्यू तो है अनमोल भाई, इस बार रिव्यू हुआ है, इस बार रिव्यू लिया गया अंपायर्स के द्वारा। मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ लिया गया, लेकिन वो सिर्फ आ, वो इतनी टेक्नोलॉजी नहीं आई है कि मतलब होकाई से हम देख सके या अल्ट्रा से देख सके,
हाँ। अल्ट्रा एज से देख सकते हैं
यार
वो नहीं है।
हाँ।
तो पैसे तो है ना, पैसे है तो लगा लो यार।
रिव्यू तो लिया था जब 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 सुखाराम मांझी को रन आउट किया गया था ना, तो अ, वो जो गडप्पा के द्वारा बॉलिंग एंड पे, तो रिव्यू लिया था अंपायर ने, वो रिव्यू में ही डिसाइड हुआ था।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ I think वो सिर्फ अंपायर रिव्यू ले सकते हैं संदीप भाई, वो भी रनआउट्स का।
जी जी।
पर I think वो वो जो अ, वो, मतलब अगर अगर किसी टीम को रिव्यू लेना है वो नहीं ले सकती टीम रिव्यू।
हाँ। नहीं, वो नहीं है। हाँ। बाउंड्री का रिव्यू है यहाँ पे, बाउंड्री भी एक बार चेक की थी।
हाँ वो ठीक है, पर मैं तो यही बोल के शौक था क्योंकि ई देखिए अगर देवराज बेहरा सपोज एक दो ओवर और बैटिंग करते तो प्रॉब्ली 215 216 बना देती उड़ीसा।
वो
और संदीप भाई आपने वो मैच बहुत क्लोजली देखा, वो दस बारह एक्स्ट्रा रन कितने इंपॉर्टेंट रह जाते आखिरी ओवर में।
बिल्कुल बिल्कुल।
उन्नीस ओवर लगे थे आंध्रा को रन बनाने में, आखिरी ओवर बारह तेरह रन बाकी रहते, इवन दो उनके हाथ में आठ विकेट थे, वो कितना क्रूशियल हो जाते।
नौ रन डिफेंड करने थे सुखाराम मांझी ने लास्ट ओवर में, वही कहीं पंद्रह होते या बारह तेरह भी होते ना तो बहुत फर्क पड़ता वो।
हाँ बस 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 वही मैं बोल रहा था, वही मैं बोल रहा था, बस वो एक्स्ट्रा दस रन भी एक्स्ट्रा होते, पांच छह रन भी एक्स्ट्रा होते, वो वो जो देवराज बेहरा वाला रन और I think जो उड़ीसा ने फिनिश किया है थोड़ा बेहतर कर सकते थे, अदरवाइज वो फाइनल में पहुंच जाते अगर वो हो जाता तो।
डिसीजन तो काफी अनमोल भाई अनफेवर में गए हैं दूसरी टीम्स के, मैंने काफी देखे हैं मैंने, अ, जिसमें वाइट्स भी हैं, अ, काफी वाइट्स जो है वो आउटसाइड से, मतलब जो लाइन होती है उसके लाइन से अंदर से जा, अ, जा रही है तो उसको भी वाइट दिया जाता है।
हम्म।
तो काफी डिसीजन ऐसे हुए हैं जो फेवर में नहीं गए हैं अ, सामने वाली team के।
हम्म। I think टेक्नोलॉजी, देखो टेक्नोलॉजी बहुत है क्रिकेट में, बस आप लोगों को सही अडॉप्ट करना है। और नेशनल टेलीविजन पिछले तीन सालों से, अभी पिछले दो साल में प्रसार भारती ने एक भी नेशनल फाइनल्स ब्रॉडकास्ट नहीं किया है या सेमीफाइनल्स ब्रॉडकास्ट नहीं किया है।
बिल्कुल।
This is very unfortunate. पहले दो तीन साल अच्छा हाइप बना के रखा है आपने। मैं तो ये सोचने के लिए शॉक्ड हूँ कि नागपुर में मैचेस होके आप यशवंत या जामटा गए वीसीए स्टेडियम में फाइनल्स क्यों नहीं करवा रहे हो, और फ्राइडे को फाइनल्स क्यों करवा रहे हो, वेरस आप संडे को फाइनल करा सकते थे। आज के दिन तो देखिए पूरा क्राउड होता। मेरे को नागपुर, क्योंकि हमारा मतलब वहां पढ़ाई वढ़ाई की है भाई, मैं बचपन से रहा हूँ वहां पे, वो शहर अपना बोल सकता हूँ। मुझे लोगों का तरफ से जो वो मिला है ना डिससेटिस्फैक्शन यार, कि अगर आप सैटरडे को संडे को मैचेस रखते तो जो जॉब वाले लोग होते हैं ना, पूरी ऑडियंस मैं बोल रहा हूँ जॉब वाली, आ, बड़ा बड़ा सपोर्ट मिल सकता था आपको नागपुर में। People very cricket crazy peoples, अगर आप जब भी नागपुर में एक मैच करवाओगे पूरा सेल आउट होता है वेन्यू। पैंतालीस पैंतालीस पचास हजार का जो कैपेसिटी है उस स्टेडियम में पूरा पैक्ड हाउस होता है, पूरा पैक्ड हाउस होता है।
मैं ये सोच के शॉक्ड हूँ कि आप सैटरडे को संडे को मतलब इतना टूर्नामेंट आपने लंबा कर लिया तो एक दिन फाइनल लंबा नहीं कर सकते थे। कंप्लीटली I am shocked कि ये लोग क्या डिसीज़न लेते हैं और क्या कंसीडर करके डिसीज़न लेते हैं यार।
जी बिल्कुल। हाँ एक चीज और मुझे
पहली बात तो यार इतने एक महीना अगर आप प्लेऑफ के लिए एक महीना ले रहे हो तो एक फाइनल के लिए एक दिन आप वेट नहीं कर सकते मतलब यार सच में।
एक चीज और अनमोल भाई आ, इस बार जो देखने को मिली वो ये कि जो पिछली बार सीजन हुआ था तो उसमें आ, जो विनर टीम थी उसको आ, डेढ़ लाख रुपया दिया गया था और जो साथ में जो आ, मतलब दूसरी थी उसको एक लाख पच्चीस हजार देना था लेकिन वो फिर ज्वाइंट हो गया क्योंकि वो फिर बीच में आ, बारिश आ गई थी।
हम्म। हम्म।
तो इस बार वो जो प्राइस था प्राइस डिस्ट्रीब्यूट में मैंने जाके देखा तो एक लाख चार हजार रुपये था विनर टीम का तो वो गिरावट कैसे आई?
हम्म। सेकंड टीम
और नहीं सेकंड की नहीं ये फर्स्ट की थी और सेकंड की थी एटी थाउजेंड।
बताओ।
तो ये गिरावट कैसे आई मुझे ये नहीं समझ में आया।
यार एक तो पहले पता नहीं यार ये इतना पैसा पैसा क्या पैसा क्या मिलने वाला है इनको। अगर आप इतने पैसे गिरा रहे हो
नहीं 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 नहीं, नहीं अभी हम उस उस सब्जेक्ट पे टच करने के लिए I think ज़्यादा ही कंट्रोवर्सी हो जाएगी बस।
नहीं अगर देखो अगर आप विनिंग टीम के लिए इतना पैसा गिरा रहे हो तो उसी पैसे को आप डीआरएस में इन्वेस्ट कर दो यार। मांग लो टेक्नोलॉजी बनाओ लेकर आओ।
आई I mean mean, देखिए जब तक सीरियसली सेइंग ऑनेस्टली बोल रहा हूँ भाई जब तक बीसीसीआई इस क्रिकेट को अपने हाथों में नहीं लेता तब तक हम जो सिर्फ़ ऐसे प्रॉब्लम्स उठाते रहेंगे क्योंकि अभी ऑल्टरनेट एसोसिएशन भी है क्रिकेट। अगर आप एक चीज़ हाइपोथेटिकली इमेजिन करें कुछ एसोसिएशंस प्लान करते हैं कि हम वर्ल्ड कप कराएँगे या एशिया कप कराएँगे और एक केबी है वो भी बोल रहे हैं कि हम एशिया कप कराएँगे तो दो एशिया कप में इंडिया टीम खेलने जाएगी क्या? मैं दो इंडियन टीम्स के थॉट से इमेजिन दो इंडियन टीम्स के थॉट से ही मतलब हम हम नाइनटीज में खेला करते थे दो दो ओलंपिक्स की एसोसिएशन बना के पर अब वो दिन नहीं रहे।
वो भी अलग अलग प्लेयर खेलेंगे।
अब इंडिया इतना बड़ा कंट्री बन चुका है इतना पैसा है इतना सब कुछ फिर भी हम दो एसोसिएशन वाले दौर पे जी रहे हैं। I mean blind cricket मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ यार। एज अ सही बोल रहा हूँ जो हम क्रिकेट को बेहतर ही चाहते हैं क्रिकेट की बेहतरी चाहते हैं पर बहुत अनफॉर्चुनेट है यार। दिल से बुरा लगता है।
आ, इस पे अब कुछ कह नहीं सकते क्योंकि ये आ, जो चीजें हैं वो चलती रहेंगी अब इनकी।
वही चीज़ है संदीप भाई आप क्या बोल सकते हैं। चलिए वो तो छेड़ अभी हम बात कर लेते हैं सेमीफाइनल फाइनल्स के जो प्रेजेंटेशन रहे हैं। Best B one category player रहे थे ऑफ़ कोर्स नरेश सुमड़ा उनके वो 144 रन ही थे जो काफ़ी आगे लेकर गए उनको इस मैच में इस पूरे के पूरे टूर्नामेंट में। जो बेस्ट बी टू प्लेयर रहे Venkateshwara Rao probably I think दूसरा चॉइस भी हो सकता था इस टूर्नामेंट में हमने कुछ अच्छे बी टू परफॉर्मेंसेस देखे हैं। प्रॉबेबली पर ठीक है वेंकी को।
दिनेश कुमार थे शायद। ना बी थ्री से थे वो दिनेश कुमार सॉरी।
हाँ हाँ वो बी थ्री बी टू में एक, एक दो ऐसे चॉइसेस थे जो मुझे लगता है हो सकते थे। चलो leave it at that B three तो नो डाउट I mean कोई भी डाउट नहीं करेगा सिंगल हैंडेडली सुनील के पास जाता है भाई साहब। और डीजे बोलते हैं उनको कर्नाटका में अपनी टीम उनको मतलब डीजे के निकनेम से कॉल करती है और जब I think उनको जब अवार्ड्स मिल रहे थे आप अगर आप प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी देख रहे थे संदीप भाई डीजे ब्रावो के जो चांस कर्नाटका टीम दे रहा था काफ़ी एक अच्छी कॉमराडरी दिखती है कर्नाटका प्लेयर की।
बिल्कुल। वो वो उनकी जो जो उनकी आ, मुझे लगता है शक्ल है ना वो थोड़ी सी उनके साथ मिलती जुलती है।
हम्म हम्म,
उसी उसी हिसाब से मुझे लगता है शायद कुछ है उनका।
बहुत ज़्यादा मतलब डीजे ब्रावो के नाम से उनको पसंद कर किया जाता है पूरे कर्नाटका टीम में। और uh, मैं बात करता था कर्नाटका के ब्लाइंड्स I mean आप कर्नाटका ही नहीं अगर आप हाँ बाहर देखो ना तो जो अभी सुनील प्रकाश जैसे प्लेयर्स है ना वो आके ऐसा नहीं छोटी टीमों के अगेंस्ट अगर ग्रुप बी में मैं मैंने बात की है कुछ प्लेयर्स से ग्रुप बी में सपोज़ अगर महाराष्ट्र और गोवा वगैरह भी टीम्स रहते हैं छोटी टीम्स भी रहती है वेस्ट बंगाल जैसे वो जाते हैं और प्लेयर्स से बात करते हैं कि आप क्या गलत कर रहे हो क्या नहीं गलत कर रहे हो। वेर सर्टन टीम्स हाँ वेर अगर आप सर्टन टीम्स उठा के देख ले वो वैसा नहीं है कि वो करती हैं।
बताते हैं वो बिल्कुल।
They don't bother about it
बिल्कुल बिल्कुल।
और ये चीज़ मुझे लगता है कि इसलिए अगर आप देखें तो पूरे finals में I think Karnataka के लिए ज़्यादा सपोर्ट था कंपेयर टू आंध्रा।
आ, जब हम बेंगलोर में एक कैंप लगाने आए थे अनमोल भाई तो यहाँ पे एक कैबी का ही कैंप था वो बीस दिनों का कैंप था तो उसमें लोकेश ये हमें ट्रेन कर रहे थे अजय रेड्डी ट्रेन कर रहे थे हमें आ, इसके अलावा भास्कर जो कर्नाटका के एक और प्लेयर है बी टू वो ट्रेन कर रहे थे।
हाँ जी जी।
तो मैं आ, लोकेश और भास्कर से मिला तो ऐसा लगा नहीं कि ये इंटरनेशनल खेले होंगे क्योंकि इस तरह से वो डील कर रहे थे हमें। आ, बिल्कुल भी ऐसा आ, दिखाया नहीं उन्होंने लेकिन जैसे अजय रेड्डी का आ, देखने को आता है वैसा ही कुछ था इनका मतलब ज़्यादा नहीं जाऊँगा लेकिन हाँ इनका था वो थोड़ा सा कि लगता था कि ये हाँ इंटरनेशनल खेले।
पता है, मैं मिला हूँ तो मुझे पता है कि क्या है, मैंने यहाँ पे देखा है तो उसमें ना ही जाए तो बेटर है, क्योंकि पता है कि क्या है। चलो इस ऑफ़ रिकॉर्ड का भी बात कर लेंगे इसके बारे में, इस शो के बाद बात कर लेंगे।
जी जी। I think वो एक चीज़ है जो काफ़ी डिसअपॉइंटिंग मेरे लिए काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है सर की मतलब पूरे आप देखो ना पूरे मैं, मैं बोल रहा हूँ।
Specially as a community as a community का पार्ट हो गया अगर आप ऐसा करो तो कितना सही है कितना गलत ये
चलिए वो छोड़िए I think हम काफ़ी <laughs> ज़्यादा बात कर रहे हैं भाई।
क्या लोगों को बोर हो जाएगा अनमोल यार शायद बहुत लंबा भी हो गया वीडियो।
अच्छा मैं ये बोल रहा था कि अगर हम पी थ्री कैटेगरीज में देखें मतलब फाइनल में भी उठा के देखें तो कर्नाटक को ज़्यादा सपोर्ट था। और honestly speaking I also supported Karnataka को सपोर्ट किया। और फन फैक्ट
यार वो तो कोई भी करेगा यार आंध्रा की जो एक इरा था उसे खत्म भी करना था और जिस जिगरे से कर्नाटका ने चेस किया ना।
और एक एक फन फैक्ट है ना एक फन फैक्ट है ना भाई मैं क्लासेस के टाइम पे मैचेस देख रहा हूँ जो कर्नाटकास थे। मतलब जो कर्नाटका के प्लेयर है हमारे क्लासेस में है जो लोग they don't know कि उनकी टीम finals में है और उन्होंने इतना बड़ा टूर्नामेंट जीत लिया है। एंड I was like भाई पार्टी दो। <laughs>
देखो कर्नाटका ने जिस तरीके से चेस किया है ना इस इस, इस मैच को 240 कोई बहुत इजी टास्क नहीं होता यार। जिस तरीके से उन्होंने जिगरा दिखाया ना, जो जज्बा दिखाया है और जो सुनील डीजे ब्रावो ने करा है काम और जो 71 पे उनका कैच छोड़ा वो उन्होंने कैश इन कर लिया वहाँ से।
चलिए खत्म करते हैं फिर संदीप भाई, स्टेलन भाई।
जी जी।
बिल्कुल बिल्कुल।